दोस्तों आज मैं आपको Android Phone की पांच Secret Settings के बारे में बताऊंगा। ये सभी Setting आपके लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल हो सकती है। वीडियो को एंड तक जरूर देखना। Hello Dosto, Hindi Android Tips में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों सभी Android Phone में Setting कुछ अलग होती है, ऊपर नीचे होती है, कहीं पर Setting नीचे होती है, कहीं पर ऊपर होती है, कहीं Setting के अंदर होती है। तो जो भी Setting मैं आपको बताऊंगा, अगर वो Setting आपको नहीं मिल रही है तो आपको Setting के अंदर ऊपर सर्च बार मिलेगा, सर्च बार पर क्लिक करिए, Setting का नाम लिखिए, Setting को सर्च कीजिए तो Setting आपको मिल जाएगी। बात करते हैं पहली Setting की। तो दोस्तों पहली Setting की मदद से आप अपने Mobile में किसी भी गेम, किसी भी ऐप्स को हाइड कर सकते हैं। इसके लिए आपको स्क्रीन पर एक सेकंड के लिए दबाना है। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे Phone में यहाँ पर फेसबुक अभी दिखाई दे रहा है, तो मैं आपको फेसबुक हाइड करके दिखाऊंगा। यहाँ पर आपको Settings में आ जाना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक Setting देखने के लिए मिलेगी, hide apps on home and apps screen. आपको इस Setting को ओपन करना है। अब यहां पर आपके Mobile की सभी एप्लीकेशन आपको दिखाई देगी। जो भी एप्लीकेशन आप हाइड करना चाहते हैं, एप्लीकेशन को इस तरह से सेलेक्ट कर लेना है। जो भी एप्लीकेशन आप सेलेक्ट करेंगे ऊपर में आपको यहां पर दिखाई देगी। एप्लीकेशन और गेम जो भी आप हाइड करना चाहते हैं उन्हें सेलेक्ट कीजिए और नीचे यहां पर डन पर क्लिक कीजिए। ठीक है, डन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप बैक आकर देखेंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं फेसबुक हाइड हो चुका है। मेरे ऐप ड्रॉ में भी आपको फेसबुक दिखाई नहीं देगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो इस तरह से आप किसी भी एप्लीकेशन को हाइड कर सकते हैं बिना किसी ऐप के। अगर आप ऐप को वापस से लाना चाहते हैं, ऐप को वापस से अनहाइड करना चाहते हैं, तो वापस से आपको यहां पर Settings में आ जाना है। यहां पर आपको हाइड ऐप्स वाली Setting में आ जाना है और यहां पर जो भी ऐप्स आप अनहाइड करना चाहते हैं उस पर आपको इस तरह से टैप करना है। यहां पर एक आइकॉन बना हुआ है और इसके बाद आपको यहां पर डन पर क्लिक कर देना है। तो जो ऐप्स है वो अनहाइड हो जाएगी और आपको ऐप वापस से ऐप ड्रॉ में देखने के लिए मिल जाएगी। आप देख सकते हैं फेसबुक यहां पर वापस आ चुका है। अब दोस्तों बात करते हैं दूसरी Setting की। दूसरी Setting की मदद से आप अपने Mobile के रैम को बढ़ा सकते हैं। आपके Mobile में कम रैम दिया गया है, टू जी बी, फोर जी बी, और आप उसे बढ़ाना चाहते हैं तो आप टू जी बी, फोर जी बी तक बढ़ा सकते हैं। अगर आप अपने Mobile में कोई भी गेम खेल रहे हैं, वो प्ले नहीं हो रहा है, आपका Mobile बहुत ज़्यादा हैंग कर रहा है, तो ऐसे में अगर आप अपने Mobile के रैम को बढ़ा देंगे तो आपके Mobile में हैवी से हैवी गेम प्ले होगा और आपके Mobile की जो परफॉर्मेंस है वो पहले से बढ़ जाएगी। आपका Mobile काफ़ी फास्ट वर्क करेगा। तो रैम बढ़ाने के लिए आपको Mobile की Settings में आ जाना है। इसके बाद आपको यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पर आपको Setting देखने के लिए मिलेगी बैटरी एंड डिवाइस केयर, आपको इसे ओपन करना है। अब यहाँ पर आपको एक Setting मिलेगी मेमोरी। हो सकता है आपके Phone में रैम वाली Setting हो तो आपको कुल मिला के रैम या मेमोरी वाली Setting को ओपन कर लेना है। ठीक है, अब यहाँ पर आपके Mobile में कितना रैम है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। आप देख सकते हैं मेरे Phone में जो है एट जीबी रैम यहाँ पर दिया गया है, लेकिन एट जीबी दोस्तों मेरे लिए कम है, मैं इसे और बढ़ाना चाहता हूं तो बढ़ा सकते हैं। कैसे बढ़ाएंगे, तो आप देखेंगे नीचे में यहाँ पर एक Setting दी गई है रैम प्लस, तो इस पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप two G B, four G B, six G B, eight G B तक अपने रैम को बढ़ा सकते हैं। ठीक है, तो मैं इसे सिक्स पर सेट करता हूं। अब यहाँ पर दोस्तों रिस्टार्ट पर क्लिक करना है। रिस्टार्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों Mobile रिस्टार्ट होगा, यानी कि अपने आप स्विच ऑफ होगा, उसके बाद अपने आप स्विच ऑन हो जाएगा। उसके बाद आप देखेंगे आपके Mobile का जो रैम है वो बढ़ जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं तीसरी Setting की। तो तीसरी Setting की मदद से दोस्तों आप अपने Mobile में फास्ट चार्जिंग को एनेबल कर सकते हैं। अगर आपका Mobile बहुत ही स्लो चार्ज हो रहा है तो ऐसे में आपके Phone में एक Setting होती है जिसे अगर आप ऑन कर देंगे उसके बाद आपके Mobile की जो चार्जिंग स्पीड है वो बढ़ जाएगी और आपका Mobile बहुत ही फास्ट चार्ज होगा। इसके लिए आपको नीचे आना है, यहाँ पर Settings में और बैटरी एंड डिवाइस केयर में आ जाना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको पहले नंबर पर बैटरी वाली Setting मिलेगी, आपको इसे ओपन करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक Setting मिलेगी मोर बैटरी Settings, आपको इसे ओपन करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फास्ट चार्जिंग की Setting देखने के लिए मिल जाएगी, तो बस आपको इसे ऑन कर देना है। ये Setting ऑन करने के बाद आप देखेंगे आपके Mobile की जो स्पीड है, चार्जिंग स्पीड है, वो बढ़ जाएगी। अगर दोस्तों आपने यहां तक इस वीडियो को देख लिया है तो यार अभी वीडियो को स्टॉप करो और कमेंट बॉक्स में जाकर लिख दो वेरी नाइस, एक कमेंट जरूर कर देना। अब दोस्तों बात करते हैं चौथी Setting की। तो चौथी Setting की मदद से आप अपने Mobile के बैटरी बैकअप को बढ़ा सकते हैं। आप अपने Mobile की बैटरी लाइफ को इंक्रीज कर सकते हैं। आपकी बैटरी जल्दी खराब नहीं होगी, जल्दी खत्म नहीं होगी, लंबे समय तक आपके Mobile की बैटरी चलेगी। ठीक है, तो ये Setting करने के लिए भी आपको बैटरी एंड डिवाइस केयर में आना है। यहाँ पर आपको बैटरी वाली Settings में आ जाना है। अब यहाँ पर आपको आना है बैकग्राउंड यूजेस लिमिट्स वाली Setting में। अब यहाँ आपको एक Setting मिलेगी put unused apps to sleep, आपको इसे ऑन कर देना है। इसे ऑन करने से क्या होगा दोस्तों, आपके Mobile में कई सारी एप्लीकेशन होगी, 100-200, उनमें से कुछ ऐसी एप्लीकेशन होगी जो आप ज्यादा यूज नहीं करते, 10 दिन में, हफ्ते में, 15 दिन में यूज करते हैं। तो ऐसी एप्लीकेशन दोस्तों क्या होगी, स्लीप मोड में चली जाएगी, यानी कि वो सो जाएगी, बैकग्राउंड में रन नहीं करेगी, बैकग्राउंड में आपके Mobile की बैटरी को यूज नहीं करेगी। तो ये Setting काफी इंपॉर्टेंट है, इसे जरूर ऑन कर लेना। इसके बाद आपको बैक आना है, नीचे में यहां पर आपको आना है मोर बैटरी Settings में। ठीक है, अब यहां पर ऊपर में दोस्तों आपको एक Setting मिलेगी अडेप्टिव बैटरी, आपको इसे ऑन करना है और नीचे आपको Setting मिलेगी प्रोटेक्ट बैटरी, आपको इसे भी ऑन कर लेना है। ये दोनों ऑन करने से दोस्तों क्या होगा, आपके Mobile की बैटरी की जो लाइफ है वो इंक्रीज होगी, आपके Mobile की बैटरी की हेल्थ अच्छी रहेगी, हेल्थ खराब नहीं होगी। ठीक है, ये दो Setting करने के बाद फिर आपको यहां पर बैक आना है। अब यहां पर दोस्तों आपको ऊपर में एक Setting मिलेगी पावर सेविंग, आखिरी में आपको ये Setting को ऑन कर लेना है। अब ये Setting ऑन करने के बाद दोस्तों आपके Mobile का जो बैटरी बैकअप है वो बढ़ जाएगा। अब यहां पर आप देख सकते हैं मेरे Phone में जो चार्जिंग है 67% है और ये कितने घंटे चलेगी आप देख सकते हैं, 2 दिन 22 घंटे चलेगी, तकरीबन 3 दिन तक चलेगी। तो ये Setting का दोस्तों ये फायदा है। अब दोस्तों बात करते हैं आखिरी Setting की। तो आखिरी Setting की मदद से आप अपने Mobile की हैंगिंग प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं।
अगर आपका Mobile रुक रुक के चलता है, बहुत ही स्लो वर्क करता है, एप्लीकेशन बहुत स्लो ओपन होती है, तो ऐसे में आप अपने Mobile में कुछ Setting को चेंज करेंगे, इसके बाद आपके Mobile की स्पीड बढ़ जाएगी। इसके लिए आपको अपने Mobile की Settings में आ जाना है और आपको डेवलपर ऑप्शन को एनेबल कर लेना है। इसके बाद आपको डेवलपर ऑप्शन को ओपन करना है, नीचे आना है। यहाँ पर आपको तीन Setting देखने के लिए मिलेगी, window animation scale, transition animation scale, animator duration scale. तो इन Setting को आपको ओपन करना है, ऑफ कर देना है। इस तरह से आपको तीनों ही Setting को ओपन करना है और यहाँ पर आपको इस Setting को ऑफ कर देना है। तो इससे दोस्तों क्या होगा, आपके Mobile में जितने भी फालतू के एनिमेशन होंगे वो ऑफ हो जाएंगे। इसके बाद आप देखेंगे आपका Mobile जो है बहुत ही फास्ट वर्क करेगा। कोई भी आप एप्लीकेशन ओपन करेंगे वो बहुत ही स्पीड ओपन होगी, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो ये थी दोस्तों Android Phone की 5 Secret Settings. अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो सबसे पहले इस वीडियो को शेयर कर दो और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर करना। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। Thank you.